कि हैं दो फ्रेंट्स कैसे हैं आप सब उम्मीद करता हूं अच्छे होंगे आज हम बात करने वाले हैं हैं इंडिया लिमिटेड स्टॉक के बादे में और इसे स्टॉक का हम टेक्निकल अनलेसिस भी करेंगे तो फ्रेंट्स अगर आप चैनल को नए हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं तो सबसे पहले में बात करें लेकिन अभी थोड़ा सा नीचा आया फिर कॉंसलेटेशन तो फ्रेंट्स स्टॉक का जो सपोर्ट है सपोर्ट क्या निकल करेंगा निकल करके आता है तो आपको एक सपोर्ट देखने को मिल जाएगा यह आप एक सपोर्ट भी बना देते हैं यह वाला 1260 रुपए के असपास ठीक है अगर हम रेजिस्टेंस की बात करें तो फ्रेंट्स रेजिस्टेंस आपको नजर आ रहा है लगो 1370 रुपए के असपास तो अभी क्या करना चाहिए इस स्टॉक में उसके बारे में हम बात करते हैं तो फ्रेंट्स आपको क्या लगा है स्टॉक उपर जाने वाला है यह नहीं जाने वाला है तो मैं बता दूं अकर स्टॉक ने 1275 रुपए का सपोर्ट तोड़ दिया तो फिर आपको स्टॉक लगबग 1170 रुपए के आसपास देखने को मिल जाएगा ठीक है अगर यहां से स्टॉक में रिकबरी दिखती है रिकबरी कहां से दिखती है अगर स्टॉक 1320 रुपए का लेवल क्रॉस करता है तो फिर आपको 1370 रुपए का टार्गेट देखने को मिल जाएगा ठीक है इससे जादा टार्गेट की आप सम सोचना भी मत क्योंकि 1370 तक का ही टार्गेट आपको मिल पाएगा यहां आप करिदारी करते हैं तो लेकिन अगर आपका स्टॉक 1370 रुपए से ब्रेक आउट दे देता है तो फिर आपको पहला टार्गेट 1430 और दूसरा टार्गेट दूसरा टार्गेट आपको फिर लगवग 1500 रुपए तक का देखने को मिल जाएगा ठीक है संबाबना है स्टॉक भी साइडवेज होने का प्रयाज करेगा इसी रेंज में गुंता हुआ आपको दिख सकता है इस रेंज में तो त्यान रखें ब्रेक आउट अगर होगा तो आप खरीदारी करें कि मुझे लग रहा है स्टॉक अभी थोड़ा सा टाइम स्पें टार्गेट आप ले पाएंगे तो इस स्टॉक पर नजर रखें ब्रेक आउट होने पर खरीदारी कर सकते हैं लेकिन अभी आप इस बीच के गयाप को फिल कर पाएंगे इससे स्टॉक से और उम्मीद नहीं कर सकते वीडियो अगर अच्छी लगती है तो लाइक और सेर करन ना भूले मिलते हैं नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए सभी को रादे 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 प्राम्राब